वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से निवेदन करना चाहूंगा। हमारा निवेदन ये है कि यह वीडियो उन्हीं सभी छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है जो वाकई में वाकई में जेन्युइन परीक्षा में पास होना चाह रहे हैं, ठीक है। तो उन सभी छात्रों को वीडियो को एंड तक देखते रहना है, एक भी पॉइंट मिस मत करिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण और महासंग्राम टाइप की वीडियो होने वाली है। अगर एक भी बीट पॉइंट अगर मिस किए तो आपको असफलता का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपकी परीक्षा कल परसों है तो मेरा मानिए, मेरा भरोसा करिए, गारंटी के साथ मैं आपको बता रहा हूं कि इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं करने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन बताने वाला हूं जो पिछले साल में कई बार पूछे जा चुके हैं और इस बार 2023 और 24 के सेशन में लगातार पूछे जा रहे हैं, लगातार, ठीक है। पिछले साल भी पूछे गए, इस बार भी आ रहे हैं और आपकी परीक्षा में कल परसों या फिर जब भी होगी उसमें आएंगे। क्वेश्चन भी बताएंगे कौन कौन से महत्वपूर्ण है और उसका उत्तर भी बताएंगे और पीडीएफ भी आपको देंगे। लेकिन इससे पहले आप जान लीजिए कि कौन कौन से तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, कैसा पेपर होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, और अगर आपकी वीडियो मतलब कि आपको अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, अदरवाइज आप लोग डिसलाइक करके चैनल को अनसब्सक्राइब करके चले जाइएगा, कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन मेन मुद्दे पे हम आ जाते हैं। 2023 और 24 के सेशन का पेपर है, पहले हम आपको पेपर दिखाएंगे, उसके बाद आपको most important question and answer की ओर लेकर चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देख लीजिए ये जो पेपर है पूरा का पूरा बी ए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर का इतिहास का है, ठीक है। अगर आपकी इतिहास की परीक्षा है तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। सबसे पहले अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखते हैं कौन कौन से 2024 में पूछे जा चुके हैं, ठीक, मतलब कि पूछे जा रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद लघुत्तरीय दीर्घोत्तरीय भी फोकस करेंगे और उसके बाद कौन कौन से परीक्षा में प्रश्न आएंगे वो भी हम आपको बता रहे हैं लगातार। चार वेद, चार वेद कौन नहीं जानता, ठीक है, आप सभी जानते हैं, कौन नहीं जानता वेदों के बारे में। ये जो सब सारे के सारे इस वीडियो में प्रश्न है, इस मतलब कि मॉडल पेपर में सारे हमारे महासंग्राम जो हमारी महासंग्राम वीडियो की पीडीएफ है उसी में से आए हैं ये सारे क्वेश्चन। चार वेद कौन नहीं जानता आप बताइए, ठीक है। ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, ये सारे वही तो हमारे वेद आप लोग सभी जानते ही हैं। सिंपल सा उत्तर लिखेंगे नंबर एक पे ऋग्वेद, फिर सामवेद, फिर ठीक है यजुर्वेद, ठीक है, उसके बाद फिर ठीक है, इसी तरह आप लोग चारों वेद के नाम लिखेंगे। और जैसे सीरियल में लिखा जाता है उस तरह लिखना चाहें तो आप लोग लिखेंगे, नंबर एक पे लिखेंगे यजुर्वेद, सॉरी सॉरी नंबर एक पे लिखेंगे ऋग्वेद, ठीक है, नंबर एक पे क्या लिखेंगे ऋग्वेद, नंबर दो पे लिखेंगे क्या लिखेंगे बताइए कमेंट सेक्शन में। नंबर एक पे ऋग्वेद लिखेंगे, नंबर दो पे लिखेंगे यजुर्वेद, ठीक है, और नंबर तीन पे लिखेंगे सामवेद, ठीक है, और नंबर चार पे लिखेंगे आप लोग अथर्ववेद, ठीक है। तो ये प्रमुख चार वेद लिखेंगे। अगला प्रश्न है कि निरुक्त क्या है, ठीक है, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है प्रश्न, इसको इग्नोर कर सकते हैं, ओके। अगला प्रश्न प्रस्तुत है भैया पुराण के बारे में बताइए, क्या क्या मैंने आपको नहीं बताया। पुराण बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, पुराण से जुड़ा क्वेश्चन पक्का फंसेगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। नोट कर लीजिए इस प्रश्न को, हमेशा फंसता है, इस बार भी फंसेगा। और इन सभी का उत्तर आपको हमारी महासंग्राम पीडीएफ में मिलेगा। अगर उसमें नहीं मिलेगा तो आपको सिंपल सा गूगल कर लेना है, लगभग लगभग फंसी जाएगा मेरे मॉडल पे, मतलब कि मेरे पीडीएफ से ही, ठीक है। नहीं फंसेगा तो गूगल पर सर्च कर लेना है। पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो इसको जरूर तैयार करके जाइएगा, ठीक है। हम आपको वीडियो इसलिए बना के बता रहे हैं ताकि आपको वो सारे क्वेश्चन की जानकारी हो सके जो परीक्षा में आने की उम्मीद है। बाकी क्वेश्चन तो लाखों करोड़ों हज़ारों में है, ठीक है, लेकिन पहले जान तो लीजिए कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला बौद्ध साहित्य, जो कि मेरी जानकारी के अनुसार हमेशा नहीं रिपीट होता है, लेकिन ज़्यादातर परीक्षा में आता रहता है, ठीक है, बीच बीच साल नहीं आता लेकिन किसी किसी साल आ जाता है, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन होते हैं जो हमेशा रिपीट होते हैं, जैसे पुराण वाला हमेशा रिपीट होता, रामायण और महाभारत, ठीक है, ये आपके हिस्ट्री का पेपर है और हिस्ट्री में ये सारे क्वेश्चन है, ये सारे महाभारत और रामायण ये सब हमेशा रिपीट होते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको पहले बता रखा है और आज भी फिर से मैं आपको बता रहा हूँ। ये प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेगा, गारंटी वाला क्वेश्चन है और ये दो हज़ार तेईस और चौबीस का सेशन का पेपर है, कोई फेक नहीं बता रहे हम आपको जो भी बताते हैं वो ऑथेंटिक और हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ गारंटी वाले चीज़ बताते हैं, ठीक है। और मेरे द्वारा बताए गए छात्र काफ़ी ज़्यादा पास होते हैं और टॉप भी करते हैं कभी कई सारे छात्र, तो आप लोग समझ सकते हैं कितने महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपको बताते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गिलगामेश महाकाव्य क्या है, तो गिलगामेश महाकाव्य बहुत ही कम प्रश्न आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। हो सकता है आपको क्वेश्चन थोड़ा ब्लर दिख रहा होगा, लेकिन क्या करें, हाँ वीडियो की हाई क्वालिटी कर लीजिए, क्योंकि छात्रों के द्वारा पेपर भेजे जाते हैं तो थोड़ा उनकी भाई नहीं खींच पाते सही से, लेकिन फिर भी हम क्या जो उसमें की क्लियरिटी है वो निकाल लेते हैं। हम्बुराबी, जो कि मैंने करोड़ों बार आपको बताया होगा, करोड़ों का मतलब ये होगा कि जब जब भी मैंने वीडियो बनाई होगी हिस्ट्री की, उसमें मैंने हम हम्बुराबी के बारे में डिस्कशन जरूर किया होगा। हम्बुराबी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत ही टॉप लेवल का है, हमेशा परीक्षा जब जब भी होगी हिस्ट्री का तब तब ये प्रश्न आता रहेगा, इस बात को आप नोट कर लीजिए तुरंत, ठीक है। झूलता भाग कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। किलाक्षर लिपि ये भी हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता है, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि हमेशा फंसता ही फंसता है, कोई भी पेपर ऐसा नहीं गया होगा मेरी जानकारी के अनुसार जिनमें ये क्वेश्चन ना आया हो। कौन सा क्वेश्चन? कन्फ्यूशियस क्या है, फिर या फिर कन्फ्यूशियस, ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। कन्फ्यूशियस जुड़ा हमेशा प्रश्न आता है, कभी भी छूटा नहीं है, तो इसका भी उत्तर आप हमारी महासंग्राम वीडियो में मिल जाएगा, तो इसको भी नोट कर लीजिए, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ओके। अब खंड बा की ओर आ जाएंगे, खंड बा की ओर देखते हैं कौन कौन से प्रश्न आएंगे, यानी कि जिनको लघु उत्तरे बोलते हैं। वीडियो को स्किप मत करिएगा वरना बाद में आप पछताएंगे, ठीक है। वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। जो जो भी हमारी कल वाली वीडियो देख के आए हिंदी वाले, उसमें जो जो मैंने प्रश्न बताया था वही वही नहीं आए हो तो बताइए, वही सारे क्वेश्चन लगभग लगभग फंसे हैं तो आज भी फंसेंगे, ठीक है। ध्यान से सुनेंगे। अगला प्रश्न है कि सप्त सिंधु प्रदेश से आपका क्या तात्पर्य है, या फिर सप्त सिंधु प्रदेश से आप क्या समझते हैं, ऐसा भी प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं क्वेश्चन है, लेकिन सिंधु सभ्यता प्रश्न आ सकता है कि सिंधु सभ्यता के बारे में बताइए, ठीक है। तो सिंधु सभ्यता फिर जुड़ा क्वेश्चन तैयार कर लेंगे, इसको बाकी आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न पॉपुलर है जो कि हमेशा रिपीट होता है, इस बार भी रिपीट होगा, गारंटी वाला क्वेश्चन है। भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में शिलालेख अध्ययन व महत्व पर प्रकाश डालिए, ठीक है। तो भारतीय इतिहास के जो स्रोत हैं, ठीक है, उसका लिखना है, उसके बाद उसके जो शिलालेख हैं, ठीक है, और उसके बारे में आपको थोड़ा डिटेल में लिखना होगा, ठीक है। पॉपुलर क्वेश्चन है, ये प्रश्न हमेशा फंसता है, इस बार भी फंसा है और आता ही रहेगा, इसको तुरंत नोट कर लीजिए, ठीक है। अगला भी वो इसी टाइप का क्वेश्चन जो कि हमेशा आता है, उपनिषदों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, पॉपुलर क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जिसको बोलते हैं, टॉप लेवल जिसको बोलते हैं, ये उस टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
ठीक है, यूरी टाइम रिपीटेड क्वेश्चन है, इस समय समझ सकते हैं। यूरी टाइप मतलब कि जितनी भी बार परीक्षा होती है सभी बार परीक्षा रिपीट होता है हिस्ट्री में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और अगला प्रश्न है कि वैदिक साहित्य में, ठीक है, प्रतिबिंबता भारत का वर्णन कीजिए। तो ध्यान से सुनेंगे, इस पॉइंट को इग्नोर कर देंगे, ये क्वेश्चन इतना नहीं आता है, ठीक है, और इस बार भी आने की उम्मीद नहीं है आपकी परीक्षा में, तो लेकिन इतना आएगा, वैदिक साहित्य से जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा। वैदिक साहित्य या फिर वैदिक संहिता से जुड़ा क्वेश्चन फंसता है हमेशा, और इस बार भी फंसेगा। कल परीक्षा है, परसों है, तो नोट कर लीजिए और इसका उत्तर गूगल पे सर्च कर लीजिए, नहीं तो हमारी पीडीएफ में मिल जाएगा। अभी पीडीएफ भी हम आपको देने वाले हैं, आगे वीडियो देखिए तो आगे पीडीएफ भी मिलेगी आपको, ठीक है। अगला प्रश्न भी कई बार परीक्षा में रिपीट हो चुका है कि बेबीलोनिया के आरंभिक शहरी समाज के स्वरूप की विवेचना कीजिए। जब जब भी मैंने देखा है भाई बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर में बी बेबीलोनिया से जुड़ा क्वेश्चन जब जब भी परीक्षा हुई है तब तब नब्बे प्रतिशत ये प्रश्न पूछा ही पूछा गया परीक्षा में, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको वेरी वेरी या फिर आप लोग बोल सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कटघरी का क्वेश्चन, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखेंगे, ओके, क्लियर। अगला प्रश्न है कि भैया मिस्र को भौगोलिक स्थिति स्पष्ट कीजिए, यानी कि जो मिस्र था, ठीक है, जैसे कि आपने क्वेश्चन सुना होगा मिस्र को नील नदी का वरदान के बारे में सुना होगा ना, तो ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, मिस्र को नील नदी का वरदान क्यों कहा जाता है, इसको तुरंत नोट कर लीजिए, कभी भी ये प्रश्न छूटेगा नहीं, आपकी परीक्षा लगी है तो मिस्र का, मिस्र को नील नदी का वरदान क्यों कहा जाता है, प्रश्न फंसेगा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ, ठीक है। तो नोट कर लीजिए इसको तुरंत और इसका उत्तर आपको हमारी महासंग्राम पीडीएफ में मिलेगा भी, ठीक है, तैयार कर लीजिएगा। और इस क्वेश्चन को चाहे आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि मेरी जानकारी के अनुसार हमेशा फंसता है कि चीनी सभ्यता की सामाजिक व्यवस्था के बारे में संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। तो चीनी सभ्यता से जुड़ा एक आधा क्वेश्चन जरूर आता है, जहां तक मैंने पेपर देखा है, ठीक है। पिछले सालों का इस बार भी कई सारी यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं हो चुकी हैं, ठीक है। और देख लीजिए आपके समस्त ये मॉडल पेपर ही है, इसमें ही पूछा गया चीनी सभ्यता से जुड़ा क्वेश्चन। तो चीनी सभ्यता की सामाजिक व्यवस्था फिर चीनी सभ्यता से जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा एक, इस बात को नोट कर लीजिए, ठीक है, ओके। अब आ जाएंगे हम जिनको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन बोलते हैं, ठीक है, यानी कि लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन। इसमें देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे गए थे। पहला, प्राचीन इतिहास, प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत पर प्रकाश डालिए, तुरंत नोट करिए, ये वेरी वेरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट कटघरी का क्वेश्चन है, ये हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिए। प्राचीन यानी कि पहले का जो भारत था, ठीक है, उसके कुछ स्रोत थे, प्राचीन भारतीय इतिहास के कुछ स्रोत थे, उनके बारे में आपको लिखना, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, रिपीट होने वाला हमेशा है। अगला भी क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है कि हड़प्पा सभ्यता के उद्भव या फिर हड़प्पा सभ्यता का उदय कैसे हुआ, हड़प्पा सभ्यता कहाँ तक इसका मतलब विकसित है, कहाँ तक कहाँ तक इसका विस्तार है, उसके बारे में लिखेंगे। तो हड़प्पा सभ्यता की शुरुआत और विस्तार के बारे में लिखेंगे। ये मतलब कि 200 पर मतलब कि एक हज़ार परसेंट में दो हज़ार परसेंट आएगा प्रश्न, ऐसा वाला है, ठीक है। बोलते नहीं कभी कभी कि एक सौ दस परसेंट, एक सौ बीस परसेंट है क्वेश्चन आएगा, तो वही वाला है क्वेश्चन एक सौ बीस परसेंट वाला कि फंसेगा फंसेगा पक्का, इसका भी उत्तर आपको वहीं पर मिलेगा, ठीक है, जो कि अभी हम आपको पीडीएफ देंगे। अगला भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसी टाइप का है कि भैया पहला क्वेश्चन, इसमें दो क्वेश्चन छिपे हैं जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे। पहले तो आपको मेसोपोटामिया सभ्यता के बारे में अच्छे से पढ़ लेना कि मेसोपोटामिया सभ्यता में क्या कैसे मामला, पूरा जानकारी पढ़ लेना, ठीक है। मेसोपोटामिया सभ्यता किसे कहते हैं, उसकी परिभाषा तैयार कर लेंगे। देन उसके बाद आप तैयार करेंगे कि मेसोपोटामिया सभ्यता में स्त्रियों की स्थिति कैसी थी और उनको किस रीति रिवाज और किस रहन सहन में रहना पड़ता था, किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता था, ठीक है, और उनके पास क्या क्या माइनस पॉइंट थे, मतलब कि क्या क्या प्लस पॉइंट थे, ये सब आपको लिखना है। उनकी कंडीशन कैसे सिचुएशन थी, ठीक है, उनको स्वतंत्रता मिलती थी या फिर नहीं मिलती थी, उनकी स्थित कंडीशन कैसी थी, ठीक है, तो इस सब के बारे में आपको लिखना। पॉपुलर क्वेश्चन है मेसोपोटामिया सभ्यता की परिभाषा, मेसोपोटामिया किसे कहते हैं सभ्यता, या फिर स्त्रियों की स्थिति मेसोपोटामिया सभ्यता में, इनमें से एक प्रश्न फंस जाएगा, अभी नोट कर लीजिए, पेपर देकर आइएगा तब बताइएगा, ठीक है, फंस जाएगा। अगला प्रश्न है कि चीन की उन विभिन्न राजवंशों की व्याख्या कीजिए जिन्होंने चीन में शासन किया। यानी कि ये प्रश्न ये कह रहा है कि चीन के उन विभिन्न राजवंश बताइए, उन सभी राजाओं के बारे में बताइए, ये फिर राजवंश जो थे, ठीक है, राजा थे, राजा लोग, ठीक है, जिन्होंने चीन में शासन किया, उनके बारे में लिखना है, ठीक है। चीन जो देश है उसमें पहले यानी कि प्राचीन प्राचीन इतिहास में कौन-कौन से राजवंश थे, कौन-कौन से राजा थे जिन्होंने चीन पर राज किया है, उनके बारे में लिखना है। ये प्रश्न पूछा गया आपके दीर्घ उत्तर में, ठीक है, समझ गए। तो इस प्रकार आपको दीर्घ उत्तर में प्रश्न पूछे गए थे। तो इस प्रकार का मॉडल पेपर और इस प्रकार के कुछ क्वेश्चन आपकी भी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। सेम डिट्टो ऐसे ही पेपर रहेगा और क्वेश्चन कुछ डिफरेंस रहेंगे, लगभग लगभग ऐसे ही पेपर होगा। आप देख लीजिए आज और या अभी अभी का पेपर है, ठीक, 2023 और 24 का सेशन का पेपर है। अब हम आपको एक नज़र पीडीएफ की ओर ले चलते हैं। वो पीडीएफ नॉर्मल पीडीएफ नहीं है, वो एक तरीके से बोल सकते हैं कि महासंग्राम और जादू वाली पीडीएफ है जिसमें से सारे क्वेश्चन परीक्षा में फंसते हैं, ठीक है। तो चलिए पीडीएफ भी हम आपको दिखा देते हैं ताकि उसको भी हम आपको दे सकें, ठीक है। इस पीडीएफ के बारे में डिस्कशन हम पिछली वीडियो में भी कर चुके हैं, ठीक है। नहीं तो पिछली वीडियो देखकर भी आए तो आप बोले कि ये वाली में भी वही क्वेश्चन बता रहे हैं, वो भी वाले में वही क्वेश्चन बता रहे हैं। तो महासंग्राम का मतलब ही ये होता है कि लगभग लगभग सभी प्रश्नों को हमने एक ही वीडियो में, एक ही पीडीएफ में इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। तो हमने छोटी छोटी करके पहले वीडियो बनाई थी, लेकिन अब हम पूरा महासंग्राम वीडियो टाइप की बना देते ताकि छात्रों को बहुत सारी वीडियो को भटकना ना पड़े इधर से उधर, ये वीडियो देख लो, वो वीडियो देख लो, सारे क्वेश्चनों का और सारे चीज़ वीडियो का एक हम ज्वाइंट कर देते हैं, यानी कि पूरा महासंग्राम बना देते हैं, सारे क्वेश्चन उसी में इंक्लूड कर देते हैं ताकि आपको इधर उधर भटकना ना पड़े। देख लीजिए ये प्रश्न पूछा गया था, मिस्र नील नदी का, ठीक है, मिस्र को नील नदी का वरदान क्यों कहा जाता है, प्रश्न अभी आपने ऊपर देखा था, उसमें पूछा गया था और ये हमेशा पूछा जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा, हमने कई बार आपको बता दिया, ठीक है। असरियन वाला कम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और अगला है वैदिक काल में धार्मिक मान्यताएं, ये पॉपुलर क्वेश्चन इसको तैयार कर लेंगे, ठीक है। उत्तर आपके समस्त है और उत्तर इतनी मतलब कितने मतलब कि नॉर्मल भाषा में, एकदम सरल भाषा में उत्तर है, इसको एक दो बार जो पढ़ लेगा वो हमें लगता है कि इतनी जल्दी भूलेगा भी नहीं, ठीक है। उत्तर वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। महाकाव्य की नैतिक दशा कैसी है, मैं महाकाव्य काल से जुड़ा क्वेश्चन भी ऊपर आपने देखा था, क्या था, रामायण आया था ना, रामायण के बारे में लिखने के लिए, तो रामायण और महाभारत इन दोनों में से ज़्यादातर हमेशा जब मतलब कि ज़्यादातर तो दोनों प्रश्न आते हैं, रामायण से भी जुड़ा महाभारत से जुड़ा, लेकिन इनमें से अगर मान लीजिए दोनों नहीं आता तो एक तो आता ही है तो पक्का है, ठीक है। तो दोनों के बारे में तैयार कर लेंगे, दोनों आ जाएंगे तो दोनों को उत्तर लिख देंगे और दोनों नहीं आएंगे तो एक तो पक्का आएगा, ठीक है। तो आपके लिए बहुत ही प्लस पॉइंट है ये, गारंटी वाले क्वेश्चन हमेशा रिपीटेड हंड्रेड परसेंट में हंड्रेड परसेंट आने वाले क्वेश्चन है। सिंधु सभ्यता के विस्तार के बारे में क्वेश्चन आया था, देख लीजिए पूरा विस्तार पढ़ लीजिए कि कहाँ तक और कितने क्षेत्रफल तक फैला हुआ है। देख लीजिए यहाँ पर पूरा प्रूफ लिखा है कि बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर तक ये फैला पूरा का पूरा जो हमारा ये सिंधु सभ्यता है, ठीक है। याद रखेंगे सिंधु घाटी की सभ्यता पर जुड़ा क्वेश्चन फंसता ही फंसता है। देख लीजिए ऊपर ऊपर अभी क्वेश्चन था पुराण से जुड़ा था ना, और भारत प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत से जुड़ा क्वेश्चन ऊपर भी मॉडल पेपर जो दिए उसमें पूछा गया था ना क्वेश्चन, देख लीजिए इसका उत्तर है पूरा, देख लीजिए पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद वैदिक काल की प्रमुख नदियों के बारे में परिचय थोड़ा पढ़ लेंगे, ये भी कभी कभार फंस जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैदिक कालीन राजनीतिक संस्थाओं, ये भी कभी कभार आता है, हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कभार फंस जाता है, ओके, ठीक है। पिरामिड के बारे में प्रश्न फंसेगा, पिरामिड से जुड़ा क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसता है। शिलालेख और पिरामिड इनमें से दोनों को दोनों लगभग प्रश्न फंसते हैं, लेकिन एक प्रश्न तो फंसेगा, चाहे पिरामिड से जुड़ा है और चाहे आपके शिलालेख से जुड़ा है, ठीक है। तो शिलालेख ज़्यादा आता है, पिरामिड कम आता है, लेकिन दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी क्वेश्चन है, ठीक है। पहला तो उत्तर लिखा है भैया पिरामिड के बारे में, दूसरा शिलालेख, ठीक है, शिलालेख जो कि अभी इसमें भी वो मिल जाएगा, ठीक है। शिलालेख के बारे में उत्तर आपको मिलेगा नीचे, अभी अभी जा रहे हैं हम नीचे, ओके। अगला प्रश्न है कि मिस्र में नील नदी, वही वही क्वेश्चन आप लोग जानते हैं। गीजा क्यों प्रसिद्ध है, ये अति लघु उत्तर में ज़्यादातर आता है, पिछले साल आया था, ठीक है प्रश्न। उत्तर वैदिक कालीन सिक्के भी पिछले साल आया था, ठीक है, ये भी पिछले साल आया। हम्बुराबी देख लीजिए, हम्बुराबी वाला क्वेश्चन भी मॉडल पेपर में था, देख लीजिए हम्बुराबी का परिचय पढ़ लीजिए। हम्बुराबी एमोराइट वंश का छठा शासक था, उसने लगभग बयालीस वर्ष तक शासन किया। देख लीजिए पूरा पूरा उत्तर है आप लोगों के समझ, कोई फेक वाली बात नहीं, हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ बात करते। ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था, ये लीजिए उसका उत्तर। चीन की दीवार, ये भी ज़्यादातर क्वेश्चन आता रहता है, ठीक है। देखिए ये महासंग्राम वीडियो है, ये हम पिछले बार भी देखिए मेसोपोटामिया फिर क्वेश्चन आया था, मेसोपोटामिया के बारे में पढ़ लीजिए, मेसोपोटामिया का पूरे का पूरा परिचय दिया गया है, एक भी पॉइंट आपको मिस नहीं होने देंगे। हमारा उद्देश्य यही है कि आप परीक्षा में देकर जाएँ तो वहाँ पर सभी प्रश्नों को उत्तर देकर आएँ, और जब रिजल्ट आए तो हमें आप ज़रूर याद करें कि हाँ सर ने जो जो बताए थे वो परीक्षा में फंसे हैं और हमने छाप के आए, हमको पूरी तरह उसी प्रकार नंबर भी ले। देख लीजिए अगला प्रश्न अभिलेख से जुड़ा, देख लीजिए मैंने आपको बताया था शिलालेख ऊपर था, अभिलेख ये लीजिए, दोनों प्रश्न फंस गए, इनमें से एक प्रश्न फंस जाएगा, आपके आठ से दस नंबर पक्के, ठीक है। इसी तरह और भी बहुत सारे इसमें क्वेश्चन दिए गए हैं जिनको आपको तैयार कर लेना। ये पूरी की पूरी पीडीएफ नालंदा विश्वविद्यालय, ये ज़्यादातर क्वेश्चन फंस जाता है, ठीक है।
तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं जो पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हैं और आपके आगामी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इस पूरी की पूरी पीडीएफ को अभी के अभी आप हमें Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए, वहाँ पर हम आपको दे देंगे। तो इसमें से सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लीजिएगा ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। बाकी कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछे। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद। ओके, जरूर क्वेश्चन कोई होगा तो जरूर पूछ लीजिएगा और बाकी पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगी, लेकिन जो छात्र मैसेज करेंगे उन्हीं को हम देने का प्रयास ज़्यादा करेंगे, ठीक है।